Okay so hey guys, welcome back to my YouTube channel technical Shailendra. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे IRCTC e wallet के लेकर। कई बार क्या होता है, जब हम e wallet में पैसे ऐड करते हैं तो हमारा पेमेंट कट जाता है बैंक से, लेकिन पेमेंट ऐड नहीं होता है और वो पेमेंट जो है रिफंड नहीं आता है कई केस में। तो रिफंड आप कैसे ले सकते हैं, आज के वीडियो में यही जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों ऐड करने के लिए आपको कई सारे मेथड आपको मिल जाता है, PhonePe, UPI, Paytm, net banking, debit card, credit card से पेमेंट ऐड कर सकते हैं IRCTC e wallet में। लेकिन कई बार क्या होता है, IRCTC e wallet में पेमेंट हम जब ऐड करते हैं तो हमारे पेमेंट कट जाता है और e wallet में पेमेंट ऐड नहीं होता है और हम कुछ टाइम वेट भी करते हैं तो पेमेंट हमारा रिफंड नहीं आता है। तो आप लोगों को यदि रिफंड लेना है, यानी यदि इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले जब भी आप IRCTC e wallet में पेमेंट ऐड करेंगे, अगर पेमेंट फेल्ड हो जाता है किसी भी रीजन की वजह से और आपका पेमेंट अपने बैंक से कट जाता है और आपके बैंक में रिफंड नहीं आता है तो क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को 3 से 4 दिन आपको वेट करना है। 99% चांसेस होता है आप यदि आपका पेमेंट फेल होता है किसी भी रीजन की वजह से और आपका पेमेंट कट जाता है और IRCTC wallet में ऐड नहीं होता है तो 3 से 4 वर्किंग डे में आपको रिफंड कर दिया जाता है आपके बैंक अकाउंट में। यदि आपके बैंक अकाउंट में 3 से 4 दिन अगर हो जाता है और पेमेंट रिफंड नहीं आता है तो क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को IRCTC के मेल आईडी पे आप लोगों को एक मेल करना होगा, जो कि आपको रेफरेंस नंबर देना पड़ेगा और date of journey, transaction ID आपको देकर सबमिट करना होगा, यानी कि मेल करना होगा। जैसे ही मेल करेंगे तो आपको 24 से 48 घंटे में रिफंड आ जाएगा। लेकिन कई केस में क्या होता है, जब हम मेल करते हैं उस मेल का रिप्लाई नहीं आता है। मेल आपको उसी मेल आईडी से करना है जिस मेल आईडी से आप लोग जब IRCTC अकाउंट बनाए होंगे और जिस अकाउंट में आप ऐड करना चाह रहे थे e wallet में पेमेंट ऐड, तो उसी ईमेल आईडी से आप लोगों को मेल करना है। इसके बावजूद भी कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो आप लोग रेलवे के हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके कंप्लेन कर सकते हैं। यदि आप कंप्लेन कर देते हैं तो 24 से 48 घंटे के अंदर में आप लोगों को पेमेंट रिफंड कर दिया जाता है। आज के वीडियो बस इतना।